आपने पुलाव तो बहुत खाए होंगे, लेकिन क्या इस तरह से बनी हुई शाही Veg Pulao खाए हैं? नहीं तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं शाही Veg Pulao, जो कि बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपट बन जाती है और खाने में तो मैं आपको बता नहीं सकती, उसके लिए तो आपको खुद को ही बनाने पड़ेंगे। तो चलिए बनाते हैं शाही Veg Pulao.
नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। चलिए शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी।
शाही Veg Pulao बनाने के लिए हम लोग लिए हैं चावल। ये इस प्लेट से दो प्लेट के करीब हम लोग चावल लिए हैं। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। मैं दो से तीन लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए इतना ही ली हूँ। सबसे पहले क्या करना है, हमको चावल को अच्छी तरह से धो लेना है, एक से दो बार धो लेना है। देखिए हम लोग चावल को अच्छी तरह से दो पानी मतलब कि दो बार धो लिए हैं। उसके बाद में हम लोग कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं। वेजिटेबल्स में गाजर है कटी हुई, बारीक कटी हुई, ये देखिए इस तरह से। इसमें ही मटर है, प्याज है बारीक कटी हुई, गोभी है फूल गोभी बारीक कटी हुई, शिमला मिर्च है बारीक कटी हुई और ये लाल शिमला मिर्च है। आप चाहे तो ये जो लाल शिमला मिर्च है ना उन्हें स्किप कर सकते हैं, या फिर इसमें से कोई भी वेजिटेबल्स अगर आपके पास में नहीं है तो उन्हें भी स्किप कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, इसमें अगर आप आलू और पनीर में ऐड करोगे ना तो इसका जो टेस्ट है ना वो दुगना बढ़ जाती है, लेकिन आपके पास में जो चीज़ें हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, गैस में एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में तेल डालें, तेल को भी अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म तेल में तेज पत्ता डालें और इसमें ही हम लोग कुछ खड़े मसाले डालेंगे। खड़े मसालों में है दालचीनी, छोटी इलायची है, लौंग, काली मिर्च और जीरा है हाफ टेबल स्पून के करीब, इन्हें डालें और सूखे मसाले अच्छी तरह से तड़कने दे। तड़कने के बाद में क्या करना है, इसमें ही बारीक कटी हुई प्याज डालें। आप चाहे तो प्याज को ना स्किप भी कर सकते हैं, बिना प्याज के भी इन्हें बना सकते हैं, लेकिन प्याज से अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद में इसमें ही ये हरी मिर्ची है, हम लोग इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डालेंगे, इसलिए थोड़ा कम से कम तीन से चार में हरी मिर्ची डाली हूँ। ये देखिए हरी मिर्ची डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए एक मिनट भून लें। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही अदरक लहसुन की पेस्ट डालना है एक टेबल स्पून के करीब। और पेस्ट डालने के बाद में क्या करें, सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट पका ले, जब तक कि हमारी जो अदरक लहसुन का पेस्ट मतलब कि कच्चापना नहीं जाता पेस्ट की, तब तक पकाना है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही हम लोग पूरे वेजिटेबल्स डाल देंगे। गाजर, शिमला मिर्च, गोभी और लाल शिमला मिर्च, मटर, ये सारी चीज़ें हम लोग डाल देंगे। देखिए इस तरह से मैंने सारे वेजिटेबल्स जो है ना उनको डाल दी हूँ और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करते हुए कम से कम इन्हें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। हाई मीडियम गैस में इन्हें कम से कम एक से दो मिनट पका ले, क्योंकि हम लोग इसको चावल के साथ में पकाएंगे ही, तो इस वक्त ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। एक से दो मिनट इन्हें अच्छी तरह से ढक कर पका ले। वेजिटेबल्स को मिक्स करने के बाद में दो मिनट हो गया है। ये देखिए हमारे जो वेजिटेबल्स है ना वो अच्छी तरह से पक गया है। उसके बाद में क्या करेंगे, हम लोग इसमें पानी डालेंगे। तो पानी कितना डालें, जितना आपने चावल लिए हैं ना उससे डबल पानी डालना है। मतलब कि दो प्लेट मैंने चावल ली थी ना, तो चार प्लेट के करीब पानी डाल दे। ये देखिए इस तरह से, तो ये चार प्लेट मैंने पानी डाल दी हूँ। पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही स्वादानुसार नमक डालें।
और सभी को फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट पकाना है। इन्हें कब तक पकाना है? जब तक कि पानी जो है ना हमारी अच्छी तरह से बॉईल नहीं हो जाती तब तक हमको इसको पकाना है। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो पानी है कितनी अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। कम से कम दो से तीन मिनट पकाना है इन्हें। दो से तीन मिनट हो गया है, पानी हमारी अच्छी तरह से उबल रही है। देखिए आप देख सकते हैं मैं ढक्कन निकाल दी हूँ। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही हम लोग जो चावल धोकर रखे हैं ना वो चावल को डाल दे। देखिए इस तरह से चावल डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से ढक कर कम से कम चार से पाँच मिनट पकाना है हाई मीडियम गैस में। चार से पाँच मिनट हो गया है, हमारे जो चावल है ना कम से कम फिफ्टी परसेंट पक गया है। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें फिर से अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए इस तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में ये मिक्स करना ना जरूरी है, तभी आपके जो चावल है और पूरे जो मसाले हैं ना वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाती है। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से ढक कर लो मीडियम गैस में कम से कम तीन से चार मिनट पकाना है। एकदम लो गैस में पकाना है, हमको इसको स्टीम में पकाना है, तभी आपके जो चावल है ना बहुत ही खिले खिले बनेंगे। तो इन्हें क्या करें, ढक दे और एकदम गैस का फ्लेम ना लो कर दे और लो करने के बाद में इन्हें पाँच से छः मिनट पका ले। पाँच से छः मिनट हो गया है, गैस बंद कर दे और आप देख सकते हैं हमारी जो चावल है ना कितनी अच्छी तरह से पकी है। इसमें से पूरा पानी जो है ना वो मतलब कि पक गया है, तो पूरा पानी रिमूव हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए हमारे चावल जो है ना वो अच्छी तरह से पक गई है। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें आप आराम से चम्मच एक ही साइड में चम्मच चलाना है, इन्हें पूरे चम्मच ना चलाए। देखिए इस तरह से हल्के हाथ से एक ही साइड से चम्मच चला कर देख ले कि आपके जो चावल है वो अच्छी तरह से पकी या नहीं। तो हमारे जो चावल है देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से पकी है। मैं चावल को जो है ना नीचे से ऊपर कर रही हूँ। तो इस तरह से चावल पका ले और इन्हें गर्मा गर्म ही आप रायता के साथ में सर्व कर सकते हैं, करी के साथ में सर्व कर सकते हैं, या फिर इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं। ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगती है। तो इस तरह से शाही Veg Pulao बनाए खाए। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।